स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gautam online study में। तो आज हम करने वाले हैं टेस्ट थर्ड है ये हमारा शिक्षा मनोविज्ञान व बाल विकास से संबंधित। ट्वेंटी प्लस क्वेश्चंस करने वाले हैं, संभावित प्रश्न हैं, प्रीवियस एग्जाम के क्वेश्चंस भी हैं, कुछ आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। डेली आपको लाइव टेस्ट प्रोवाइड किया जा रहा है एट थर्टी पी एम पे। तो चलिए अब हम स्टार्ट करने से पहले आपको एक जानकारी देना चाहते हैं। वो जानकारी ये है कि अब आप हमें Unacademy लर्निंग ऐप में भी Follow कर सकते हैं, जहां आपके लिए एमपीपीएससी के लिए एमपीजीके के लेसन्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। साथ में स्टैटिक जीके जो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसके लेसन्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। और करंट अफेयर का भी अभी दिसंबर मंथ का स्टार्ट किया गया है, तो आप ज़रूर Follow करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दी जाएगी और सभी लेसन्स को ज़रूर देखें। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं टेस्ट। आप सभी को लाइव चैट में आंसर करना है, थोड़ा सा टाइम दिया जाएगा, फिर आपको आंसर बताया जाएगा, ठीक है। और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे ज़्यादा लोग जुड़ सके आपके सामने टेस्ट देने के लिए। तो अब टेस्ट स्टार्ट होने वाला है। डेली आपको अगर ऐसे टेस्ट चाहिए तो आप सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को और बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए करे डेली लाइव क्लास का। तो करिए, आंसर करिए फर्स्ट क्वेश्चन का आज के। सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। क्वेश्चन क्या है फर्स्ट, भाषा विकास का सिद्धांत किसने दिया? सभी लोग आंसर करें। फर्स्ट ऑप्शन है फ्रायड, सेकंड ऑप्शन है चॉम्स्की, थर्ड ऑप्शन है ब्रूनर एंड फोर्थ ऑप्शन या डी ऑप्शन है ब्रिजेस। तो किसने दिया भाषा विकास का सिद्धांत? सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो फर्स्ट का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चॉम्स्की। चॉम्स्की ने दिया था भाषा विकास का सिद्धांत, तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा फर्स्ट का। सेकंड का आंसर करें आप सभी लाइव चैट में। ब्रिजेस के अनुसार तीन वर्ष का शिशु खुश होता है या क्रोध करता है, यह है। तो यह क्या है? सामान्य, सामाजिक, आक्रामक, संवेगात्मक। सभी लोग आंसर करें लाइव चैट में, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं और प्लीज़ शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे ज़्यादा लोग आपके सामने टेस्ट देने के लिए आ सकें, ठीक है। और लास्ट में आप टोटल मार्क्स ज़रूर बताएं सभी। तो सेकंड का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी संवेगात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करें सभी लोग। ब्रिजेस के अनुसार बालक में सभी संवेग जिस आयु तक विकसित हो जाते हैं वह है। तो कौन सी वह आयु है जिस आयु तक विकसित हो जाते हैं सभी संवेग बालक में? सभी लोग आंसर करें लाइव चैट में, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
तो थर्ड का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो वर्ष। दो वर्ष आंसर हो जाएगा। दो वर्ष वह एज है जिसके तहत सभी संवेग बालक में विकसित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग लाइव चैट में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सभी, आप बस लास्ट तक जुड़े रहें और जिनसे भी आ रहा है वो सभी लोग आंसर करें, जिनको भी आंसर पता है टेस्ट के जो क्वेश्चन दिखाए जा रहे हैं तो सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें। और जो लोग छोड़ के जा रहे हैं वो भाग रहे हैं एक तरह से पढ़ाई से। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चार से पाँच वर्ष प्रतिष्ठा बनाम नैराश्य, ये है आपके असुमेलित। बाकी सब मेल सही हैं, ठीक है, ये जो है आपके असुमेलित हैं। तो ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा फोर नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग लाइव चैट में। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। फोर चार से पाँच क्वेश्चन आपके इससे क्लियर हो जाएंगे। क्या बोला गया फर्स्ट में? भाषा विकास सिद्धांत ब्रिजेज, संगठनात्मक विकास सिद्धांत नो, नोम चॉम्स्की, संवेगात्मक विकास सिद्धांत एरिक्सन, मनोसामाजिक विकास सिद्धांत जॉन पियाजे। आपको सुमेलित करना है, सही क्रम में मिलाना है, ठीक है, किसका कौन सा होगा। तो सभी लोग आंसर करें, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। फर्स्ट का जैसे भाषा विकास सिद्धांत है तो नोम चॉम्स्की, तो सेकंड आ जाएगा, ठीक है। फिर संगठनात्मक विकास सिद्धांत तो जॉन पियाजे, तो फोर आ जाएगा। संवेगात्मक विकास सिद्धांत ब्रिजेज, तो वन आ जाएगा, ठीक है। और लास्ट में टू फोर वन थ्री, ठीक है। तो ये आपका क्रम हो जाएगा, तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसर करें सभी लोग लाइव चैट में। मूल प्रवृत्तियों संपूर्ण मानव व्यवहार की चालक हैं, यह कथन किस मनोवैज्ञानिक का है? सभी लोग आंसर करें, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर करें और अगर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक भी करते चलें।
तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मैकडूगल। मैकडूगल वह मनोवैज्ञानिक हैं जिनका कथन है कि मूल प्रवृत्तियाँ संपूर्ण मानव व्यवहार की चालक हैं। तो सिक्स का आपके ऑप्शन सी हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करें सभी लोग। भाषा है तो भाषा क्या है? अर्जित, उत्तराधिकार में प्राप्त, ईश्वर प्रदत्त या सहजात? सभी लोग आंसर करें, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपके option A, option A answer हो जाएगा, भाषा है अर्जित। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग, और आप लोग छोड़ के मत जाइए बीच में टेस्ट को, लास्ट तक देखिए और सभी के आंसर करिए आप सब, और टोटल मार्क्स कमेंट में ज़रूर बताइए, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। क्या क्वेश्चन एट नंबर की अलग अलग अवस्थाओं में नैतिकता के विकास का सिद्धांत दिया है? किसने दिया है सिद्धांत अलग अलग अवस्थाओं में नैतिकता के विकास का? आंसर करें सभी लोग। सभी के आंसर देखे जा रहे हैं, कौन कितना सही कर रहा है। तो एट नंबर क्वेश्चन है जो आपके अलग अलग अवस्थाओं में नैतिकता के विकास का सिद्धांत दिया, किसने दिया? कोहलबर्ग। कोहलबर्ग ने दिया, तो ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा एट नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आंसर करें सभी लोग। क्वेश्चन क्या है कि नौ वर्ष के बालक में नैतिक तर्कना आधारित होती है। सभी लोग आंसर करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थोड़ा सा आपको टाइम दिया जाता है जिससे आपका एक तरह से टेस्ट हो, जल्दी से आंसर बताना से कोई मतलब नहीं रहेगा। पहले आप खुद ट्राई करें, फिर आपको आंसर बताया जाएगा, ठीक है। इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, किसी कार्य के भौतिक परिणाम उसके अच्छाई या बुरे को निर्धारित करते हैं, तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा नाइन नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रूनर द्वारा दिए गए विकास सिद्धांत में कौन सा असुमेलित है? आंसर करें सभी लोग। असुमेलित बताना है आपको, ठीक है, कौन सा सही नहीं है इसमें से। फर्स्ट में बोला गया क्रियात्मक जन्म से दो वर्ष, प्रतीकात्मक तीन से पाँच वर्ष, प्रतिबिंबात्मक दो से सात वर्ष या सभी सुमेलित हैं। ऐसे क्वेश्चन लेके आया हूँ जिससे आपके तीन चार क्वेश्चंस अलग से इन्हीं से क्रिएट हो सकते हैं, ठीक है। तो आप ध्यान से दीजिए टेस्ट को ईमानदारी के साथ।
तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रतीकात्मक तीन से पाँच वर्ष। ये आपके असुमेलित है, ठीक है, टेन नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग। Eleven number eleven number question का आंसर करिए। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पियाजे के अनुसार अंतःप्रज्ञा चिंताएँ जिस अवस्था की विशेषता है वह अवस्था है पूर्व संक्रियात्मक। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा इलेवन नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए next question, twelve number question है, निगमनात्मक चिंतन किस अवस्था में विकसित होता है? किस अवस्था में विकसित होता है निगमनात्मक चिंतन? सभी लोग आंसर करिए, लाइव चैट में आंसर करें। अलग से भी आप कमेंट में आंसर मत करिए प्लीज़, जब लाइव क्लास हो तो लाइव चैट में आंसर करें, ठीक है। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, औपचारिक संक्रियात्मक होता है निगमनात्मक चिंतन की जो विकसित होता है किस अवस्था में? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आंसर करिए सभी लोग। निर्जीव वस्तुओं को सजीव गुण देने वाली प्रकृति को पियाजे ने क्या नाम दिया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर करें सभी लोग लाइव चैट में। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा option C, option C answer हो जाएगा, सजीव चिंतन। निर्जीव वस्तुओं को सजीव गुण देने वाली प्रकृति को पियाजे ने क्या नाम दिया है? सजीव चिंतन। तो ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा थर्टीन का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, सभी लोग आंसर करिए लाइव चैट में। पियाजे के अनुसार बालकों में वस्तु स्थिरता उत्पन्न होती है, किस अवस्था में उत्पन्न होती है वस्तु स्थिरता? सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें पहले, फिर आपको आंसर बताया जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा टाइम दिया जा रहा है आपको। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पियाजे के अनुसार बालकों में वस्तु स्थिरता उत्पन्न होती है संवेदी पेशी अवस्था में, ठीक है। तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर करिए सभी लोग लाइव चैट में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षता मूर्त अनुभवों व प्रतियों से निर्मित होती है। पियाजे के अनुसार अवस्था है, कौन सी अवस्था है पियाजे के अनुसार ये कौन सी एज वह अवस्था है जिसमें बालकों की सोच जो अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों व प्रतियों से निर्मित होती है। सभी लोग आंसर करें लाइव चैट में, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं।
इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सेवन से ट्वेल्व ईयर जो आपके होता है पियाजो के अनुसार वह अवस्था है, ठीक है। फिफ्टीन का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, आंसर करिए सभी लोग लाइव चैट में। चिंतन अनिवार्य रूप से एक प्रक्रिया है। चिंतन अनिवार्य रूप से एक प्रक्रिया है, कैसी प्रक्रिया है? संज्ञानात्मक, मनोगतिक, भावात्मक या मनोवैज्ञानिक। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, संज्ञानात्मक प्रक्रिया है, ठीक है। तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा सिक्सटीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, आंसर करिए सभी लोग लाइव चैट में। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था का काल है, क्या है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था का काल? सभी लोग आंसर करें लाइव चैट में। तो सेवनटीन का जो आपके आंसर हो जाएगा option D, eleven to fifteen year जो होती है आपके औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था का काल होता है। ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, आंसर करिए सभी लोग लाइव चैट में। क्या क्वेश्चन है? पलटावी, पलटावी गुण विकसित होता है, किस एज से विकसित होता है पलटावी गुण? आंसर करिए सभी लोग। सभी के आंसर देखे जा रहे हैं और प्लीज़ टोटल मार्क्स आप जरूर बताएँ लास्ट में किसके कितने सही हुए, ठीक है। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा option C, option C answer हो जाएगा सेवन टू इलेवन ईयर पलटावी गुण विकसित होता है, तो ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत के अनुसार, कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत के अनुसार क्या होता है? तीन स्तर व तीन अवस्थाएं, दो स्तर व चार अवस्थाएं, छह स्तर व तीन अवस्थाएं और तीन स्तर व छह अवस्थाएं। तो क्या होता है कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत के अनुसार? आंसर करिए सभी लोग, लाइव चैट में आंसर करें। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तीन स्तर व छह अवस्थाएं कोहलबर्ग के नैतिक विकास सिद्धांत के अनुसार। तो ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए सभी लोग, आपके सामने है क्वेश्चन। व्यक्ति का नया जीवन तब प्रारंभ होता है जब वह किशोरावस्था में प्रवेश करता है। तो उक्त परिभाषा देने वाले विद्वान कौन से हैं? ठीक है, ये बताना है आपको। सभी लोग लाइव चैट में आंसर करें।
तो ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का जो आपके आंसर हो जाएगा option B, Stanley Hall. Stanley Hall वह विद्वान है जिन्होंने व्यक्ति का नया जीवन तब प्रारंभ होता है जब वह किशोरावस्था में प्रवेश करता है, यह कथन कहा था या परिभाषा दी थी, ठीक है। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा ट्वेंटी क्वेश्चन का, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का कि किशोरावस्था अपराध प्रवृत्ति के विकास की नाजुक समय है, यह परिभाषा दी। तो किनके द्वारा दी गई, किन विद्वान के द्वारा यह परिभाषा दी गई? सभी लोग आंसर करिए लाइव चैट में, सभी के आंसर देखे जा रहे हैं और अब समय आ गया है, आप टोटल मार्क्स कमेंट में ज़रूर बताएँ सभी लोग अपने काउंट करके किसके कितने सही हो रहे हैं, ठीक है। तो इसका जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वेलेंटाइन। वेलेंटाइन वह मनोविद मनोवैज्ञानिक हैं, विद्वान हैं सॉरी, जिन्होंने किशोरावस्था अपराध प्रवृत्ति के विकास की नाजुक समय है परिभाषा दी थी। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन का। तो ये थे हमारे आज के टेस्ट के questions, important questions twenty plus. अगर आपको क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगे हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। डेली आपको टाइम ज़रूर याद रखें, एट थर्टी पे टेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा, तो डेली आप टाइम से आ जाया करें और लाइव क्लास देखें और खुद से टेस्ट ईमानदारी के साथ दें और टोटल मार्क्स ज़रूर बताएं कमेंट में, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.